हलो फ्रेंट्स आपका स्वागता टेस्ट आई क्यों में फ्रेंट्स इस वीडियो में डिस्कस करेंगे थर्मो डाइनमिस का मोस्ट इंपोर्टन टोपिक हीट इंजन, कार्नोर साइकल, हीट पंप और रेफ्रिजेशन साइकल इन चारों चीजों को मैंने एक साथ इसलिए लिया है क्योंकि काफी स्टूडेंट को कन्फुजन रहता है हीट पंप और रेफ्रिजेशन साइकल की COP में और हीट इंजन की अपिसेंसी और कार्नोर साइकल के बारे में तो हम एक एक चीज को बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे और हम वही चीजे पढ़ेंगे जो एक्जाम पोई टूप से ज़्यदा इंपोर्टेंट है तो वीडियो आपके लिए काफी ज़्यदा इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि यदि आप थर्मोडाइनमिक्स पढ़ोगे या फिर आरेसी पढ़ोगे चाए आप पावर प्लान पढ़ोगे तो कार्नोर साइकल तो सब जगे आता ही है और हीट इंजन तो इसलिए आपको लास्ट तक चुरूर देखना है चोटा सा topic है तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं heat engine की heat engine क्या होता है? कोई भी जो engine होता है वो उसका काम क्या होता है? वो जो chemical energy होती है fuel की उसको work में produce करता है heat engine is a system that converts heat और thermal energy और chemical energy to mechanical energy which can be used to mechanical work देखिए इंजन में क्या होता है, एक source होता है, जिसका temperature ज्यादा होता है, ठीक है, जिससे हम क्या लेते हैं, heat लेते हैं, और engine क्या करता है, output देता है, energy को इस वे, और कुछ energy loss होती है, जिसको वो reject कर देता है, और जहां पर reject करता है, उसको हम बोलते हैं, sink, तो यहां पर आपको पता हो का basic चीज पता चलिए होगी, आगे हम देखते हैं, अब यहाँ पर हम बात करते हैं, efficiency of heat engine, तो efficiency क्या होती है, आपको पता है, efficiency होती है, कि हमने कितना input दिया, उसके comparison में output क्या आया, यानि कि output upon input, हमारा output क्या है, output हमारा है work done, और input क्या है, heat supply, ठीक है, यह तो आपको हो गई, efficiency अब हम बात करते हैं, यहाँ पर heat balance कर लेते हैं, heat balance क्या करेंगे, हम heat supply कर रहे हैं, q1 कर रहे है, is equals to, यह किसमे जा रही है, कुछ work produce हो रहा है, और कुछ heat loss हो रही है, किसमे, sink में जा रही है, यानि कि q1 is equals to w plus q2, यह हम कह सकते हैं, work done जो है, को आपका q1 minus q2 हो जाएगा, यह चीज आपको पता चल गई, तो अब हम work done की जगे, q1 minus q2 put कर सकते हैं, और यह है, heat supply कितनी है, q1 है, तो यहाँ पर efficiency क्या हो जाएगी, efficiency हो जाएगी आपके work done, यानि कि q1 minus q2 upon q1, यह हम कह सकते हैं, 1 minus q2 by q1, यानि कहने का मतलब है कि 1 minus q2 क्या है, q rejection है, और q supply है, तो efficiency क हो जाएगी, 1 minus q rejection upon q supply, तो यहाँ पर आपको heat engine की efficiency पता चले होगी, आगे हम देखते हैं, अब हम बात करेंगी Carnot cycle की, तो Carnot cycle कहां सबसे पहले मैं basic चीज बता देता हूं, Carnot cycle एक ideal cycle है, ideal cycle यानि कि यह practical इसका possible नहीं है, यह ideal condition में लिया गया है, अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, थेोरी की, the Carnot cycle is a theoretical ideal thermodynamics cycle proposed by French physicist Sadi Carnot in 1824, यह ज़्यादा आपके लिए important नहीं है, बस Carnot जिसका नाम है, उसी ने cycle दिया था, it provides an upper limit on the efficiency that any classical thermodynamics engine can achieve during a conversion of heat into work, it is not an actual thermodynamics cycle, but it is a theoretical construct, यानि कहने का मतलब है कि जो Carnot cycle होता है, उसकी efficiency maximum होती है, यानि कि कोई भी practical cycle होगा, उसकी efficiency Carnot cycle से ज्यादा नहीं हो सकती, तो Carnot ने theoretical cycle बनाया, यानि कि एक imaginary cycle बनाया, उसमें कौन-कौन से process होते हैं, वो हम आगे discuss करते हैं, तो यहाँ पर मैंने PV और TS diagram Carnot cycle का बना दिया है, ताकि आपको पता चले कि कौन-कौन से process होते है इसमें चार process होते हैं, दो ISO thermal और दो adiabatic, एक्जाम में सीधा question बूचा जाता है कि Carnot cycle के अंदर कौन-कौन से process होते हैं, तो यहाँ पर देखिए, वन से टू जो है आपका heat addition हो रहा है, इसके साथ में expansion भी हो रहा है, और temperature constant है, तो यहाँ पर यह यह आईसो thermal है, ठीक है, त फिर उसके बाद में adiabatic compression हो जाएगा, तो दो process हो गए, और यदि हम इसको PV और PV के अंदर अबन ने देख लिया, TS diagram भी आपको पता होना चाहिए, देखिए, वन से टू क्या है, आईसो thermal है, तो यह आपका आईसो thermal आ गया, फिर 2 to 3 क्या है, adiabatic expansion, तो adiabatic process में क्या होता है, entropy constant होती है, तो 2 to 3 entropy यहाँ पर question आजाएगी, फिर यहाँ पर heat rejection हो रहा है, तो constant temperature पर हो रहा है, और फिर adiabatic compression हो जाएगा, तो यह BV और TS diagram आपको याद अखना है, एक्जाम में कभी-कभी diagram भी दे देते हैं, अब हम बात करते हैं, efficiency of Carnot cycle, Carnot cycle is a complete reversible cycle, इसका एक एक प्र cycle है, जिसकी efficiency सिर्फ और सिर्फ temperature पर depend करती है, यानि कि source का तेमपरेचर और sink के temperature पर depend करती है, working cycle पर नहीं depend करती, यानि कि कोई भी fuel हो चाये, petrol हो डीजल हो, उस पर depend नहीं करती, वो सिर्फ temperature पर depend करती है, यानि कि दो cycle मानलो, वालों, एक डीजल cycle है, और एक autocycle है, उन प्राइक्टिकल पॉसिबल क्यों नहीं है तो यहां पर आप साइकल पढ़ते हैं उन सब में यह मैक्सिमम एफिसेंसी होती है अब यह काफी स्टूडेंट के दिमाग में आएगा कि यह प्रैक्टिकल पॉसिबल क्यों नहीं है तो यहां पर मैं आपको बता देता हूँ जैसे वन टू टू प्रोसेस है वो आपका आईसो थर्मल है ठीक है यानि कि आईसो थर्मल है तो आईस धू यानि कि ऐडि जीरेग्शन गोगा हीDIO तो इसलिए वहाँ पे एडिय जेदाग को सेर्मल हो जाएगा यानि कि बहुत स्रों हो जाएगा फिर एकदम ला टोका पर्याइक्र ये चीज पोसिबल नहीं है कई बार interview में execution पूछ लेते हैं कि Carnot cycle possible क्यों नहीं है तो practically इसलिए possible नहीं है अब हम बात करते हैं heat pump और refrigeration cycle के बारे में heat pump और refrigeration cycle है उनकी COP में काफी student को confusion रहता है क्योंकि COP में कौन सा कब लेना है वो हम discuss करेंगे a heat pump is a mechanical system that allows for a transparency of heat from one location the source at the lower temperature to another location sink or heat sink at higher temperature कहना का मतलब है heat pump जो होता है उसका काम होता है lower temperature यानि कि sink से heat abstract करके निकाल कर और source को देना यानि कि lower temperature से higher temperature को बेजना और यह possible कब होगा जब हम बाहर से work done देंगे just the heat pump में भी थोटे जे heater यानि कि heater में आपने देखा होगा जैसे आपके गर में heater लगावा होगा सर्दियों में यूज करते हैं तो भार का temperature काम होगा और अंदर का temperature ज्यादा होगा फिर भी हम क्या करेंगे heat जो है बाहर से लेंगे और अंदर और बेजेंगे यानि कि जो हमारा अल्रेडी ज्यादा temperature उसको और गरम करेंगे वो होता है heat pump इप दा objective is to warm the heat उसके बाद में हम बात करते है रेफ्रिजरेट की इप दा objective is to cool the heat source इन आइडर केसे दा ओपरेटिंग प्रिंसिपल इस आइडेंटिकल दोनों में प्रोसेस सेमी है लेकिन डिपेंड करता है कि हमको heat कोई सा करना है या cool कोई सा करना है आगे हम देखते हैं इसका schematic diagram तो यहाँ पर मैंने engine और refrigeration दोनों का आपको diagram दे दिया है तो यहाँ पर देखिए engine में क्या होता है एक heat source होता है अब heat उससे लेते हैं कुछ work output होता है यानि कि यहाँ पर work produce हो रहा है तो engine क्या हो गया work producing device हो गयी और जो कुछ heat result होगी वो sink में हो जाएगी लेकिन refrigerator और heat pump में क्या होता है हम जो हमारा lower temperature होता है उससे heat abstract करेंगे और फिर हम उस work input की वज़े से हम higher temperature को देदेंगे अब यहाँ पर देखिए आपको refrigerator और heat pump मेंट difference क्या है यदि हमारा motor है गरम करना तो हम use करेंगे heat pump और यदि हमारा motor है cool करना तो हम क्या करेंगे उसमें से heat को abstract करेंगे यानि कि हमारा desired effect क्या है देखिए refrigerator होगा तो मानलो इसका temperature already कम है ठीक है यह T lowest time इसमें क्या करेंगे हम इसमें से और heat remove करेंगे और बाहर बेज़ देंगे तो यह और cool हो जाएगा और यदि हमारा motor है कि इसको heat देना है जैसे हमारा यह मानलो रूम है इसको heat up करना है तो हम बाहर से heat लाएगे और इसको देदेंगे तो हमारा temperature बढ़ जाएगा अब हम इनकी COP की बात करते हैं COP क्या होती है Useful heating or cooling to the work required वो होती है COP कहने का मतलब है COP होती है आपका इसको formula आपको याद रखना है desired effect desired effect upon work input work input अब यहाँ पे desired effect जो है वो हमारा refrigerator के लिए अलग है और pump के लिए अलग है यह चीज़ आपको ध्यान होनी चीज़िए हम सबसे पहले COP देखते हैं COP of refrigerator तो COP of refrigerator क्या हो जाएगा desired effect हमारा क्या है refrigerator की बात करेंगे तो lower temperature हो जाएगा तो lower temperature हो जाएगा तो आपका T lowest और उसका difference हो जाएगा T highest minus T lowest यह direct formula में लिख रहा हूँ आपको याद रखना है ठीक है desired effect upon work input हो गया और यदि हम temperature के रूप में बात करेंगे तो T lowest temperature हमारा जो है desired effect हो जाएगा और यदि मैं बात करूँ COP of heat pump की तो हमारा T highest temperature हो जाएगा desired effect क्या है highest temperature तो T highest upon T highest minus T lowest अब हम बात करते हैं इन दोनों के बीच में relation क्या है कई बार exam में दोनों के बीच में relation पूछ लेते हैं तो आपको याद रखना है COP of heat pump आप खुदी निकाल सकते हैं is equals to 1 plus COP of refrigerator is equals to 1 upon efficiency of heat engine यह तीनों के बीच में relation होता है और यह कब possible है जब temperature limit same हो एक ऐसे condition है कि यदि temperature limit same है तो यह relation valid होगा और यह exam में बहुत बार पूछा जाता है तो फ्रेंट्स यह था चोटा सा वीडियो आपको वीडियो कैसा लागा comment box में जरूर बताना और यह मैंने वीडियो इसलिए लिया थाकि आपको आगे numerical हम करेंगे तो आपको कोई confusion ना रहे तो यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को like और दोस्तों के साथ share जरूर करें और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो subscribe जरूर कर लें ताकि जब भी मेरा next वीडियो आए तो आपको notification मिल सकें तो वीडियो को complete दखने के लिए दन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में तब टक लिए जैहीं जै बारत